आज की क्लास में हम क्लास सिक्स बसंत बुक का chapter 2 बचपन का प्रश्न उत्तर करेंगे। इससे पहले हम इस पाठ को अच्छी तरह से समझ चुके हैं। अगर आप लोगों ने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, उसे आप वहां से जाकर देख सकते हैं। इस पाठ की लेखिका कृष्णा सोबती जी हैं। इसमें उन्होंने अपने बचपन की यादों को हमसे साझा किया है। तो चलिए अब हम इस पाठ के प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या-क्या काम करती थी? तो जैसा कि आप लोगों ने इस पाठ में पढ़ा है कि लेखिका के यहाँ सारे कपड़े तो नौकर नौकरानी धोते थे, लेकिन मोजे इनको खुद धोने पड़ते थे और अपने जूते में पॉलिश या स्वयं करती थी। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? इसको लिखेंगे, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह अपने मोजे धोती थी, उसके बाद अपने जूते पॉलिश करके चमकाती थी। क्वेश्चन नंबर 2, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। इस बात के लिए लेखिका क्या-क्या उदाहरण देती हैं। तो इसके लिए लेखिका बताती हैं, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। यह कहकर लेखिका बताती हैं कि उन दिनों मनोरंजन के लिए कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, परंतु उसके स्थान पर आज हर घर में रेडियो और टेलीविज़न आ गए हैं। कुल्फी की जगह आइसक्रीम ने ले ली है, कचौड़ी समोसा पैटीज में बदल गए हैं, शहतूत और फालसे खसखस के शरबत का स्थान कोक पेप्सी ने ले लिया है। तो यह क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 3, पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा। चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते थे। तो जैसा कि आप लोगों ने पाठ में समझा कि उन्हें चश्मा क्यों लगाना पड़ा, तो इसको कैसे लिखेंगे? इसको हम लोग लिखेंगे, लेखिका की नज़र कमज़ोर हो गई थी इसलिए उन्हें चश्मा लगाना पड़ा। लेखिका के चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें छेड़ते थे, क्योंकि पहली बार चश्मा लगाने के कारण वह कुछ अजीब सी लग रही थी। उनके चचेरे भाई उन्हें छेड़ते थे कि आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। तो यह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है। अब अगला प्रश्न है, लेखिका अपने बचपन में कौन-कौन सी चीज़ें मज़ा ले लेकर खाती थी, उनमें से प्रमुख फलों के नाम लिखो। तो लेखिका बचपन में क्या खाती थी मज़ा ले लेकर, चलिए उनके नाम लिखते हैं। लेखिका बचपन में चॉकलेट और चनेजोर गरम अनारदाने का चूर्ण मजा ले लेकर खाती थी। रसभरी, कसमल और काफल उनके प्रिय फल थे। वह शहतूत, फालसे और खसखस का शरबत पीती थी। तो यह क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर है। अगला प्रश्न है, लेखिका के बचपन में हवाई जहाज की आवाज़ें, घुड़सवारी, ग्रामोफोन और शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल ही आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें थीं। आज क्या क्या आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें तुम्हें आकर्षित करती है, उनके नाम लिखो। तो देखिए, समय के साथ चीज़ें बदलती रहती हैं, नई नई चीज़ें आती हैं, नए नए आविष्कार होते हैं। तो आपको जो आधुनिक चीज़ें आकर्षित करती हैं तो उनके नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, आज मुझे मोबाइल, किंडल, मेट्रो ट्रेन जैसी आधुनिक चीज़ें आकर्षित करती हैं। तो यह क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है। तो आज हमने बसंत बुक chapter 2 का प्रश्न उत्तर समझा और उसे कंप्लीट किया। आज के लिए इतना ही, फिर अगली क्लास में मिलते हैं।